T1 tunnel में परेशानी आई तो उसके लिए सोल्यूशन ढूंढे गए और उसके लिए जो सोल्यूशन ढूंढे गए उसमें खास तरीके की मशीन लाई गई है। ये मशीन बाहर से आई है, इटली से लाई गई है और ये अंदर जाकर हम कह सकते हैं मटेरियल निकालेगी और इसका काम शुरू हो चुका है और आने वाले दिनों में ये काम बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ेगा। और इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी देने के लिए हमारे पास इस यहाँ पर जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसके इंचार्ज हैं, आइए उन्हीं से बात करते हैं। आपका क्या नाम है और यहाँ पर जो ये मशीन है क्यों इम्पोर्टेंट है?
My name is Meenu Arif मैं यहाँ प्रोजेक्ट इंचार्ज हूँ ए बी सी इंफ्रास्ट्रक्चर से। This machine has been imported from Italy to do the pipe proofing pipe proofing जो कि एक टनल की जहाँ हम अंदर जाते हैं उसकी सेफ्टी के लिए ताकि वो कोलैप्स ना हो जाए उसके लिए है। ये this machine is capable of driving a pipe of 139.7 mm dia big pipe और एक टाइम में ये मशीन जो है इसका बूम आप देख रहे होंगे ट्वेंटी टू मीटर लंबा बूम है और सिंगल एक स्ट्रोक में ये 18 मीटर का पाइप अंदर इंसर्ट कर सकती है विदाउट चेंजिंग अदरवाइज क्या है दूसरी मशीनों में पाइप पाइप चेंज करनी होती है। इसमें एक बार में जैसे आप देखो एक पाइप इसके ऊपर लगी हुई है तो ये वन स्ट्रोक में इसको अंदर ले it has it's a very powerful machine 15,000 newton metre इसका टॉर्क है।
यानी ज़बरदस्त तरीके की ताकत है इसमें।
जी जी जो नॉर्मल ड्रिलिंग मशीन्स होती हैं 1500 न्यूटन मीटर का टॉर्क होता है उस, उसके अंदर। इसमें 15,000 means 10 times more powerful than other machines जो कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में यूज़ की जाती हैं। तो ये इलेक्ट्रिक ड्रिवन है और सेल्फ डीजल ड्रिवन भी है। और इससे हम इस टनल को कम्प्लीटली सेफ करेंगे और ये क्या ये क्या है, इसका डायमीटर जो है, ये कंप्लीट डायमीटर में ऐसे रोटेट होके वन स्ट्रोक पे पोजीशन करके बाकी सर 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 आपसे बताएँगे इन, इन्होंने ऑलरेडी यूज़ किया हुआ है मशीन।
तो आपने इस मशीन को इस्तेमाल किया हुआ है, क्या नाम है आपका, आप यहाँ क्या करते हैं?
मैं गोपाल राजू हूँ, चीफ इंजीनियर कोंकण रेलवे हूँ, ये टनल का इंचार्ज हूँ। और
तो आपको तो टनलिंग का बड़ा एक्सपीरियंस है और ये टनल परेशान कर रही है।
बहुत परेशान है इधर एम बी टी एरिया बोलता है, मेन बाउंड्री ट्रस्ट एरिया बोलता है। ये इधर का शिवालिक और एक सबातु बोलता है डोलोमाइट का, दोनों का फॉर्मेशन जुड़ा है इधर जगह। इसमें बहुत 300 ये टनल के ऊपर 300 मीटर के ऊपर ओवर बढ़न है, बहुत काफ़ी इसमें पानी है, एक्वाफर्स है, छोटा एक्वाफर्स है। पानी खुदाई करने के टाइम में ये एक्वाफर फटता है, फट के बाहर भीग के आता है मट्टी का साथ, बहुत फोर्स से आता है। इसके लिए ये हम लोग क्या कर दिया, नया तरीका मेथड डिवाइस किया, डेवलप किया है इधर इंटरनेशनल कंसल्टेंट। हम लोग का एक्सपीरियंस हम लोग दोनों जोड़ के हम लोग नया तरीका मेथडोलॉजी डेवलप करके ये मिशन को इधर लेके इधर इंपोर्ट किया है। इसमें हम लोग एंटायर टनल का पेरी पेरी में हम पाइप प्रूफिंग करेगा, वो इसका मतलब पानी कोई मट्टी बाहर नहीं आना, तब आदमी लोग जाके थोड़ा थोड़ा खुदाई करके उसको आगे का बढ़ा सकता है। इसमें एक चैलेंजिंग है, इसमें ये टनल में छोटा पाइप डालने का नहीं होता है, उसके लिए 140 एम एम का बड़ा डाया का पाइप यूज़ कर, कर चुका है। इसका स्ट्रेंथ और पानी का दबाव ज़्यादा है, उसको रोकने के लिए हाई स्ट्रेंथ पाइप यूज़ कर रहा है। वो उसको ड्रिवन करने के लिए ये स्पेशल मशीनरी को इधर इंपोर्ट किया है। इस।
मतलब ज़बरदस्त ताकत वाली ये मशीनरी यहाँ पर लाई गई है और इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। आरिफ जी, एक और चीज़ मुझे बताइए, यहाँ पर आप कितने दिनों से काम कर रहे हैं और क्या इस तरीके की और भी सुरंग में कभी काम किया आपने?
जी हाँ, यहाँ पे मैं दो साल से काम कर रहा हूँ। ऐसे ही सिचुएशन कुल्लू मनाली जो रोहतांग पास अटल टनल में उसमें आया था, तो मैं उसमें मैं एफकॉन में उस टाइम में जुड़ा हुआ था मैं, तो उसमें मैं काम बीच बीच में विजिट करता था। It was like like likewise same situation थी वहाँ पे भी, उसने भी काफ़ी दिक्कत दी वहाँ पे, अटल टनल में भी काफ़ी दिक्कत दी। 500 मीटर का जो थ्रस्ट था वहाँ पे उसने काफ़ी दिक्कत दी, लेकिन ये उससे भी थोड़ा सा ख़राब है ये उससे, क्योंकि हाँ जी जी, क्योंकि नहीं वो भी थ्रस्ट बाउंड्री थ्रस्ट वो भी है।
उससे भी खराब है क्योंकि वो एमबीटी पे नहीं है। नहीं, बाउंड्री ट्रस्ट है लेकिन ये एमबीटी पे है।
हाँ, ये ये मेन बाउंड्री ये क्या है कि ये it is the oldest dolomites और लोअर न्यूएस्ट शिवालिक्स, बिल्कुल पुराना हिल एक साइड से है और बिल्कुल नया सॉरी नया नया हिल एक साइड से है। इट्स ए कंजक्चर और इसमें डेब्रिस मटेरियल भरा हुआ है। ये जो 309 मीटर का पैच है it is completely filled with debris material और ऊपर से पानी का सरचार्ज काफ़ी ज़्यादा है।
पानी का सरचार्ज बहुत ज़्यादा है और इंटरनेशनल कंसल्टेंट भी हमारे साथ हैं, हम उनसे भी बात करते हैं। What are the challenges in this tunnel?
Actually, the TunnelT1 is the most one of the most challenging tunnels in India. The surrounding ground of this tunnel contains the fully plastic ground, which, uh, when we start the advancement, it starts to flow like a fluid. It contains high, uh, quantity of clay and it behaves like a paste of material. A stabilization and advancement at this tunnel is quite costly, time-consuming and challenging. This is the parameters that involved with this tunnel.
What are the solutions?
The solutions is there. Uh, it should be executed, and, uh, however, the challenges are very high, very critical. Precisely, it should be conducted and move ahead. One of the solutions that, as an example, I can say that, uh, execution the umbrella of pipe roofing and application of the chemical injection through the pipes to stabilize and make a barrier around the periphery of tunnel and moving ahead in the face.
यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि जिस तरीके का टेरेन है उसमें जो दिक्कत आ रही है वो कहीं ना कहीं बता रही है कि जो प्रोग्रेस है वो बहुत धीरे धीरे होगी। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो काम चल रहा है उसमें कहीं लोगों का नुकसान ना हो, जान माल का नुकसान ना हो, उसका लगातार ध्यान रखना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक बार फिर से हम आपको दिखाना चाहेंगे कि किस तरीके से अंदर से जो पानी निकल रहा है उस पानी का रंग ही आप देखिए, ये साफ-साफ पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं ऐसी चट्टानें हैं जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट है, यानी कैल्शियम की मात्रा है। और कैल्शियम कार्बोनेट या चूना पत्थर की चट्टानें काफ़ी भुरभुरी होती हैं, तो उसमें उतनी ताकत नहीं होती है, तो उस ताकत को भी यहाँ पर बनाया जाना है और साथ ही साथ जो टनल है उसको भी आगे बढ़ाया जाना है। कैमरामैन डी के शर्मा के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, कटरा।